हेल्दी प्रेगनेंसी को कंसीव करने के लिए दो फैक्टर का सही होना ज़रूरी है। पहला, जो मेल के सेल हैं उनकी quality in terms of count, morphology, size, shape या फिर वो कितने गतिमान है, सब कुछ देखा जाता है। अगर वो प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो इन सब का अच्छा होना ज़रूरी है। वहीं पर दूसरा फैक्टर होता है कि अगर महिला के शरीर का जो बन रहा अंडा है उसकी साइज़ अच्छी है या फिर अगर साइज़ में कुछ ना कुछ अगर दिक्कतें आती हैं तो भी आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होने में दिक्कतें आती हैं। बहुत सारी महिलाओं को आपने देखा होगा कि डबल लाइन आती है टेस्ट किट पे, लेकिन कुछ दिन के बाद ही उनका पीरियड आ जाता है। तो ये पीरियड क्यों आता है? क्योंकि हेल्दी प्रेगनेंसी उनकी कंसीव नहीं हुई है, कुछ ना कुछ माँ प्रकृति ने, मतलब जो अगर बच्चा बिल्कुल स्वस्थ नहीं है या फिर कुछ क्रोमोसोमल अगर डिफेक्ट आ रही है तो माँ प्रकृति उसको खुद से ही डिस्कार्ड कर देती है। तो आपकी हेल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए ये दो फैक्टर का सही होना ज़रूरी है। तो जो मेल के सेल हैं वो कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, उनकी क्या-क्या गुणवत्ता उनको बढ़ा सकते हैं, उसके बारे में कुछ घरेलू उपाय मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे बताई हुई है, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे ड्रॉप करूंगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर मैं अंडे की क्वालिटी को कैसे इंप्रूव करना है उसके बारे में आपके साथ थोड़ी सी बातें शेयर करने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। अगर अंडे की क्वालिटी की बात की जाए तो जो भी हम नॉर्मल भोजन करते हैं उससे आपके अंडे की क्वालिटी पूरी तरह से इंप्रूव नहीं होती है। और आपको पता है कि सारी महिलाओं के जो भी मेंस्ट्रुएशन, जो महिलाओं की साइकिल स्टार्ट होती है तब से लेके मेनोपॉज तक उनके शरीर में जितने भी अंडे हैं वो रिलीज़ होते हैं और सही जो अंडे होते हैं वो उनके बीसवें या जो ट्वेंटीज़ में और थर्टीज़ में उनके बहुत ही अच्छे अंडे रिलीज़ होते हैं। लेकिन जैसे जैसे महिलाएं एज करती है वैसे वैसे उनके अंडे की क्वालिटी धीरे धीरे ख़राब होती है और प्रेगनेंसी कंसीव कर पाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता जाता है। तो ऐसे केस में ज़रूरी है कि आप अपने अंडे की क्वालिटी को अच्छे से इम्प्रूव करें कि आपकी प्रेगनेंसी अगर आपको देर हो रही है तो आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी कंसीव हो जाए। तो नॉर्मल डाइट से आपके अंडे की क्वालिटी इंप्रूव नहीं होगी जब तक कि आप अपने डाइट में प्रोटीन को इंक्लूड करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप प्रोटीन इंक्लूड करना बिल्कुल भूल जाते हैं, इसके ऊपर ध्यान ही नहीं देते हैं, तो अंडे की क्वालिटी भी उतनी बेहतर नहीं बनती है। तो आपको कम से कम प्रोटीन का इंटेक बहुत अच्छा लेना है ताकि आपके शरीर में जो अंडे बन रहे हैं वो काफ़ी अच्छे बने। क्योंकि तीन महीने पहले से ही जो फॉलिकल होता है वो छोटा सा फॉलिकल होता है, धीरे धीरे करके वो अंडे का रूप लेता है और तीन महीने के बाद वो रप्चर होता है, वो फूटता है। उसके बाद अगर आप फर्टिलाइजेशन अगर उसका सही टाइम पे हो जाता है तो उस फर्टिलाइजेशन के बाद आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। तो आपके अंडे की क्वालिटी का बेहतर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए प्रोटीन को भी आप इंक्लूड करना बिल्कुल ना भूलें। दूसरी चीज़ है, आप अपने बॉडी में जिंक की मात्रा को स्टार्ट कर दीजिए। जो जिंक के सप्लीमेंट होते हैं वो आपके अंडे की क्वालिटी को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करते हैं, तो जिंक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तीसरी चीज़ है, एंटीऑक्सीडेंट्स आपको ज़रूर लेना चाहिए, जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल, जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं उनमें आपको एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिलते हैं, फ्रूट्स भी मिलते हैं। और चौथी चीज़ है, आपको नट्स और सीड्स का भी इस्तेमाल करना है ताकि उसके अंदर जो भी छोटे-छोटे से माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं, मिनरल्स होते हैं जो कि आपके अंडे की क्वालिटी को बढ़ाते हैं, उनको भी आपको अपने डाइट में ज़रूर लेना चाहिए।
पांचवी चीज़ है जो कि लाइफ स्टाइल की वजह से होती है कि अगर आप बहुत ज़्यादा बाहर के भोजन लेते हैं, जंक फूड का सेवन करती हैं, या फिर आपकी लाइफ स्टाइल बहुत ही बिगड़ी हुई है, स्ट्रेस लेती हैं, आपकी स्लीप साइकिल बिल्कुल डिस्टर्ब है, उससे भी आपके अंडे की क्वालिटी प्रभावित होती है। और ऐसी गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अपनी लाइफ को आपको बिल्कुल अच्छा बना करके रखना है, जहाँ पर आप हेल्दी डाइट लें, नॉर्मल मॉडरेट एक्सरसाइज करें, बहुत ही ज़्यादा रिगरस एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल 30 से 40 मिनट्स की जो वॉकिंग होती है काफ़ी हेल्दी होती है, आपकी बॉडी को टोन अप करने के लिए ज़रूरी होती है। जहां पर आपकी ओवरीज में प्रॉपर तरीके से ब्लड का फ्लो जाता है तो आपकी अंडे की क्वालिटी इंप्रूव होती है, क्योंकि ओवरीज तक भी वो सारे ब्लड जो रेजुनेटेड जो ब्लड है वो वहाँ पर पहुँचते हैं और आपके जितने भी रिप्रोडक्टिव अंग हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होते हैं, उनके अंदर काफ़ी एक अच्छी एनर्जी जाती है। तो हल्की फुल्की वॉकिंग करें, अच्छा भोजन लें और पानी की मात्रा आपको पर्याप्त रखनी है। थोड़ा सा आप योगा भी कर लें, जो योगा आपकी प्रेगनेंसी को कंसीव कराने के लिए ज़रूरी होता है। 4 से 5 योगा होते हैं, योगा आसन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं जो कि आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। वो सारे योगा आसन को भी आपको ज़रूर ट्राई करना है। तो इस तरह से आप अपने बॉडी में थोड़े थोड़े से चेंजेस करें। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या चीज़ें होती हैं कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, यानी कि पूरी की पूरी चीज़ें यहीं पर अटक जाती है कि अगर आप स्ट्रेस ले रहे हैं, बेबी कैसे होगा, बेबी कैसे कंसीव होगा, तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना, जब आपको बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस होता है, लोगों के ताने आप सुनते हैं, अंडे की क्वालिटी और भी ज़्यादा ख़राब होती है। तो अपने डाइट को आपको अच्छा रखना है, हल्की मॉडरेट एक्सरसाइज करनी है, अपनी बॉडी को हील करिए, थोड़ा सा रिलैक्स होइए, आपकी बॉडी जल्दी से जल्दी हील हो जाएगी। और ये हालत देखिए, बहुत ही गर्मी, बहुत ही पसीना। तो मेरे वीडियो बनाने का जिस्ट आप समझ रहे हैं, इतनी मेहनत लगती है, आप प्लीज़ समझिए कि मैं कौन सी बातें बोल रही हूँ। ये वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं, लोग बहुत ही ज़्यादा इग्नोर कर देते हैं, उनको लगता है कि नहीं अंडे की क्वालिटी इंप्रूव करें ना करें, लेकिन 3 महीना अपनी बॉडी को आपको ज़रूर देना है। और कुछ घरेलू टिप भी है, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल आपको दालचीनी का पानी अगर रेगुलर बेसिस पे अगर आप उसकी टी बना करके पीती हैं, उससे भी आपके अंडे की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होती है। तो आपको कोशिश ये करना है कि आप अपने बॉडी में दालचीनी के पाउडर को इस्तेमाल करें, चाहे आप जैसे कि मान लीजिए कि कोई स्मूदी बना सकते हैं, दाल में आपने डाल लिया या सिंपली उसका चाय बनाकर ही पी लिया, तो उससे भी आपकी बॉडी काफ़ी हील होती है अंदरूनी तरह से और आपके जो हार्मोन्स हैं वो काफ़ी रेगुलेट होते हैं। और जितनी अच्छी मात्रा में अगर आपके हार्मोन वर्क करेंगे, आपकी ओवरीज को सही टाइम पे सिग्नल जाएगा कि वो अपने हार्मोन्स के बैलेंस को सही रखें और अंडे को बिल्कुल सही टाइम पे उनका ओवल्यूशन हो, क्योंकि अगर आपका ओवल्यूशन सही टाइम पे नहीं होगा तो आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में दिक्कतें आ सकती हैं। तो ओवल्यूशन को ट्रिगर करना ज़रूरी होता है और अंडे की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए और भी मेरे वीडियोस बहुत सारे हैं, आप उनको भी ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपकी प्रेगनेंसी इसी महीने में कंसीव हो जाए। Hopefully this video helps you. Video अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.